गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे modules के बारे में javascript के अंदर एंड सीखेंगे कि किस तरीके से हम एक फाइल बना के उसको दूसरी फाइल में एक्सेस कर सकते हैं एंड और भी बहुत सारी चीज़ें मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो में। So without wasting your time let's get started. Alright, welcome back. So आज हम बात करने वाले modules की, जैसा कि मैंने इंट्रो में बता दिया है आपको। ये वीडियो मेरे वेब डेवलपमेंट कोर्स का हिस्सा है एंड ये मुझे अभी बताने की ज़रूरत I think नहीं है because अभी ये ऑलमोस्ट कोर्स खत्म होने वाला है। सो आप लोगों ने अगर चेकआउट नहीं किया है कोर्स को तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है अगर आपने ये कोर्स को नहीं देखा है तो, एंड अगर आपने देखा है तो आप इधर कंटिन्यू कर सकते हो। एंड अभी हम बात करेंगे modules के बारे में। तो modules होते क्या है बेसिकली, उसके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले एक बात बता दूं कि modules क्या होते हैं। Modules एक फाइल होती है जो कि किसी भी प्रोग्रामर के द्वारा क्रिएट की जा सकती है, चाहे वो मैं हूँ या फिर आप हो, कोई भी क्रिएट कर सकता है, ठीक है। Module एक ऐसी जेएस फाइल होती है जिसके अंदर कुछ कोड लिखा होता है जो कि कुछ काम करता है। वो ये कुछ कुछ है क्या, उसके बारे में आगे डिटेल में बात करेंगे, बट एक कुछ काम करता है, कुछ पर्टिकुलरली एक टास्क को परफॉर्म करता है। यानी कि अगर आपने एक फाइल बनाई कि यार ये फाइल दो नंबरों को जोड़ेगी, ठीक है, तो उस फाइल का यूज़ आप कहीं पर भी कर सकते हो। आप अगर अपना कैलकुलेटर बना रहे हो तो उसमें उस फाइल को एम्बेड कर सकते हो, या फिर कहीं ऐसा कर रहे हो कि यार आपको नंबर्स को प्लस करवाना पड़ रहा है कहीं पर भी, तो आप वहाँ पे उस फाइल का यूज़ कर सकते हो। सेम उसी तरीके से हमारे पास javascript में modules होते हैं। ये जस्ट फाइल्स ही होती है javascript की नॉर्मल, जिसके अंदर कोड लिखा होता है एंड उसको हम दूसरी फाइल में एक्सेस करते हैं। उसके वेरिएबल्स, उसके फंक्शंस, उसके फॉर लूप्स, उसके while loops, if else conditions और पता नहीं क्या क्या चीज़ें हम यूज़ करते हैं। एंड इतना ज़्यादा अगर मैं डीप में चला गया तो हमें कन्फ्यूज़न हो जाएगी, इसीलिए आ जाते हैं इधर कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर एंड सबसे पहले बात करते हैं कि यार modules बनते किस तरीके से। तो modules बनाने के लिए सबसे पहले तो मैं कुछ कोड लिखना पड़ेगा। तो मैं क्या करूँगा, मैं सबसे पहले एक नई फाइल बनाऊँगा जिसका नाम मैं रखूँगा एम ओ डी डॉट, मैं सबसे पहले इसको सम डॉट जे एस कर देता हूँ, सम डॉट जे एस, ठीक है। एक javascript फाइल मैंने बना दी sum dot J S and मैं इसके अंदर कोई कुछ भी जनरेट नहीं करना चाहता। मैं जैसे इसको सिंपली एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि यार num one is equal to एक इंटीजर होना चाहिए। तो मान लो कि मैंने लिख दिया दस, ठीक है। अभी हम सिंपली काम कर रहे हैं, इधर मैं लेट भी लिख देता हूँ ऊपर, let num one is equal to दस, let num two is equal to बीस। ऑलराइट, ये दो हमने स्टेटमेंट लिखे, कुछ भी अभी हमने फैंसी किया नहीं है इसके अंदर, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, अभी हम इन दोनों को एक्सपोर्ट करेंगे। कैसे एक्सपोर्ट करेंगे, हम इधर लिखेंगे एक्सपोर्ट।
एंड इधर लिख देंगे इस तरीके से कर्ली ब्रेसेस देने पड़ते हैं एक्सपोर्ट करने के बाद, num one comma num two, right. इससे हमें एक फ़ायदा ये मिलेगा कि हम इन वेरिएबल्स का यूज़ कर सकते हैं। अब इधर आ जाते हैं इंडेक्स डॉट जे एस में, जो कि हमारी पहले से ही थी। इधर हम क्या लिखेंगे, इधर हम लिखेंगे कि इंपोर्ट एंड इधर हम लिखेंगे इंपोर्ट इस तरीके से num one comma num two and इधर हम लिख देंगे फ्रॉम। अब याद रखना ये पार्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस पार्ट में हम क्या करेंगे वो मैं अभी आपको डिटेल में बता रहा हूँ। इधर जैसे मैंने लिखा है फ्रॉम, ठीक है। अब मैं इधर एक स्ट्रिंग दूंगा। स्ट्रिंग के अंदर क्या होगी, डायरेक्टरी होगी, लोकेशन होगी उस फाइल की जिस फाइल से तुम अपना कंटेंट ला रहे हो, एक्सपोर्ट करवा रहे हो, इंपोर्ट करवा रहे हो, वो सारी चीज़ें होगी इसके अंदर, ठीक है। तो अगर तुम इधर लिखोगे कि यार डॉट स्लैश, अगर इस तरीके से लिखोगे डॉट स्लैश, तो इसका मतलब ये है कि जहाँ पर ये फाइल है, यानी कि इंडेक्स डॉट जे एस वाली फाइल है, वहीं पर ही वही फाइल है, यानी कि उसके बगल में ही है। जैसा कि आपने एक फोल्डर बनाया है, एक कोड नाम से एक फोल्डर बनाया आपने, उसके अंदर आपने जो मेन फाइल थी वो अपनी डाली, दूसरी फाइल आपने डाली module की। तो आप अपनी जो मेन फाइल है उसमें डायरेक्टली यही लिखोगे कि डॉट स्लैश जो module की फाइल का नाम है वही। आपको ना ही कोई फोल्डर का नाम देना है, ना ही कोई डायरेक्टरी का नाम देना है। हाँ, अगर आपने उस फाइल को अलग रखा है किसी डायरेक्टरी वायरेक्टरी में या फिर फोल्डर्स के अंदर फोल्डर्स के अंदर फोल्डर्स में रखा है, तब तुम्हें उसकी एक प्रॉपर लोकेशन देनी पड़ सकती है। बट एट अ बिगिनिंग हम बहुत ही बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं कि यार हमें इधर बगल में ही रखी है, हमने ज़्यादा कुछ इधर छुपा के नहीं रखा है कोहिनूर की तरह, उसको हमने बगल में ही रखी है एंड उसको भी हम एक्सेस करना चाहते हैं। तो हम इधर लिखेंगे डॉट स्लैश एंड इसके बाद हम जो हमारी फाइल का नाम है सम डॉट जे एस, ठीक है, सम डॉट जे एस हमने जैसे ही लिखा, सेव किया एंड इधर हम सेमीकोलन दे देते हैं अच्छा सा एक। एंड अभी हम कंसोल डॉट लॉग कर सकते हैं कुछ इस तरीके से एंड देख सकते हैं कि यार num one plus num two क्या होता है, ठीक है। एंड जैसे ही रन करेंगे, ये देखो सबसे पहले जब हमने ये जो लिखा था तब ये थोड़ा सा ग्रे हो गया था, ग्रेश हो गया था, यानी कि ये यूज़ में नहीं आ रहा था, इसीलिए ये ग्रे हो गया था। बट जैसे ही मैंने इधर console dot log num one num two लिखा, यानी कि console dot log num one plus num two लिखा, तब ये एक्टिव हो गया है। आप देख सकते हो इधर मेरी स्क्रीन पे कि ये एक्टिव हो चुका है इस तरीके से, ठीक है। अब अगर हम इसको रन करें तो क्या आना चाहिए, तो सबसे पहले तो एरर आ रहा है, can not use mod import statement outside a module, can not use import statement outside a module. इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि हम इसका यूज़ नहीं कर सकते। क्यों नहीं यूज़ कर सकते हम इसका? वन।
Can not use module. Okay, इधर इसने कुछ वार्निंग दे तो लोड इन ई एस module. तो दिक्कत ये आ रही है कि यार जो हमारी पैकेज फाइल है इधर हमें एक चीज़ लिखनी पड़ेगी। आ, हमें इधर जो हमारा ये है module, इसके अंदर हमें कुछ इस तरीके से टाइप इधर नहीं लिखना पड़ेगा, हमें इधर इधर ही लिखना पड़ेगा। हमें हम इधर लिख देंगे टाइप कोलन, इधर हमें लिखना पड़ेगा module. एंड जैसे ही हम ये करके सेव करेंगे पैकेज डॉट जेसन को, एंड अगर अब इसको हम रन करें क्लियर करके तो देखते हैं क्या आता है रिजल्ट्स। एंड ये देखो ये कुछ और दिक्कत आ रही है, home runner dot javascript module dot package dot JSON module dot package error parsing home runner javascript module package dot JSON expected और आफ्टर प्रॉपर्टी। ओके, इधर भी कुछ लो चला फाड़ा हो चुका है। और अच्छा इधर एक कॉमा नहीं दिया था मैंने पैकेज डॉट जेसन में, तो ऐसी छोटी छोटी गलतियों को नज़रअंदाज करना नहीं चाहिए वैसे तो, बट अभी हम करेंगे। एंड अब रन करते हैं इसको एंड देखते हैं कि ये क्या रिजल्ट देता है। रन करेंगे इसको, ये देखो तीस आ चुका है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि हमने एक फाइल में एक कोड लिखा कुछ भी, उसको हम दूसरी फाइल में इंपोर्ट कराते हैं, इंपोर्ट करा के उसके ऊपर हम और ऑपरेशन कर सकते हैं। यानी कि मान लो कि आपने एक फंक्शन लिखा, फंक्शन लिखने के बाद आपने उस फंक्शन को दूसरी फाइल में इंपोर्ट कराया, उस फाइल को हम उस यूज़ कर सकते हैं एज इट इज़. अगर तुम्हें कोई बताए कि यार module क्या होता है, तो module सिंपली जी javascript की एक फाइल ही होती है जो कि हम यूज़ करते हैं एक पर्टिकुलर कोड को। याद रखना है, बहुत डीप मीनिंग वाली बात है, एक पर्टिकुलर टास्क परफॉर्म करने वाला कोड, ये कुछ भी हो सकता है, बहुत ही स्पेसिफिक कोड हो सकता है, ये रैंडम नंबर जनरेट करने वाली फाइल हो सकती है, या फिर प्लस करने वाली फाइल हो सकती है, एवरेज निकालने वाली फाइल हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, बट बहुत ही स्पेसिफिक। ऐसा नहीं है कि आपने एक पूरी सी लिस्ट ही बना दी पूरी फाइल की, उसके अंदर सारे ऑपरेशन हो रहे हैं, फिर वो फाइल करप्ट हो जाएगी, ठीक है। ऐसा नहीं करना, एक स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म करने के लिए हम module का यूज़ करते हैं। इससे होता क्या है पता है, इससे हमारी कोड रीडेबिलिटी एक तो बढ़ती है एंड कोड का रीयूज हम जल, जल्दी कर सकते हैं, बिकॉज कोड को हम बार बार लिखना कोई किसी को पसंद नहीं है, ठीक है। हमें कोड को इस तरीके से लिखना है कि हम उसको रीयूज़ कर सके, उसी कोड को दोबारा यूज़ कर सके, ताकि हमारा टाइम बचे, हम एफिशिएंटली काम कर पाए एंड जो लॉजिकल जो मेन प्रॉब्लम है, लॉजिक है, उसको सॉल्व करने में हमारा टाइम यूटिलाइज कर सके। तो आई होप कि तुम्हें ये वीडियो अच्छा लगा होगा एंड आपको पता चला होगा कि यार modules क्या होते हैं। मैंने जस्ट सिंपली बताया आपको प्लस करके। अगर बाकी की चीज़ें आपको जाननी है तो आप एम डी एन रेफरेंस पे जा सकते हो इसके। आपको मैं इसका एम डी एन रेफरेंस भी दिखा देता हूँ, ये रहा।
ये रहा इसका M D N reference. And ये देखो इधर modules के बारे में बहुत सारी चीज़ें बता के रखी है। देखो इसने इंपोर्ट के बारे में बताया, एसेट के बारे में बताया, टाइप डॉट जेसन के बारे में बताया। इधर इसने लिखा हुआ है कि कौन कौन से ब्राउज़र में ये सपोर्ट करता है, नहीं करता। ये देखो फायरफॉक्स में ये सपोर्ट नहीं कर रहा है। तो ये आप चेकआउट कर सकते हो। एंड इसके अंदर और भी कई सारी चीज़ें हैं जानने को। एंड मैं इसका ही यूज़ करता हूँ, कभी भी tutorial बनाऊँ उससे पहले सीखने को, तो या आप भी इसका यूज़ कर सकते हो जाके। बहुत ही अच्छी वेबसाइट है ये। एंड javascript के बारे में, CSS के बारे में, HTML के बारे में जानना हो तो बेस्ट वेबसाइट मैं कह सकता हूँ इसकी। एंड बस आज के इस वीडियो में इतना ही गाइज। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। नया साल आ रहा है, नए साल के साथ साथ और भी नई चीज़ें आएगी, तो उसको मिस आउट करने के लिए सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबा दो। मैं मिलूंगा आपसे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड।
No way.